मादूरी दिक्षित को स्क्रीन पे देखना बहुती आई फ्लीजिंग है लेकिन काफी टाइम से आँखों को नहीं हुआ है दीदार दे लेजंड का काफी अर से पहले हमने उन्हें गुलाव गैंग में देखा था उसके बाद सेलिबरिटी दिखाई दी रियालिटी डांसिंग शो को जच करते हुए ही लेकिन अब खबरें ऐसी घूम रही है कि एक्टरस मादूरी दिक्षित नेले ने साइन कर ली है अपनी नेक्स्ट फिल्म ये फिल्म एक पीरियड ड्रामा फिल्म है टू स्टेट्स के डिरेक्टर अभिशेक वर्मन जिसको टाइटल दिया है इन्होंने शिद्दत इससे पहले फिल्म का नाम कलंग रखा गया था लेकिन अब चेंज करके से शिद्दत रख दिया गया है अब जाक चल रही है कि क्या इस फिल्म में माधुरी प्ले कर रही है आलिया भट की मा का रोल क्योंकि फिल्म है एक लव ट्राइंगल जो फीचर कर रही है वरुंधवन और अरजुन कपूर को भी कुछ समय पहले ख़बर ऐसी आई थी कि सोनम कपूर की मा के रोल के लिए माधुरी दिक्षित को अप्रोच किया गया था और माधुरी ने मना कर दिया था इस रोल के लिए तो अब क्या माधुरी बनेंगी आलिया की मा स्टे कनेक्टिट टू नो ओर